नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GK Pathshala में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ के political science के चैप्टर नंबर पाँच अधिकार के बारे में। इससे पहले हमने चार चैप्टर पढ़ लिए थे, उन सभी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से आप जो सारे चार चैप्टर हैं वो देख सकते हो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के। तो आज चैप्टर पाँच नंबर शुरू करते हैं अधिकार के बारे में। तो सबसे पहले देख लेते हैं सामान्य परिचय। और अधिकार अभी हाल फिलहाल वैसे भी चर्चा में है, क्योंकि अमेरिका में जो अभी उपद्रव चल रहे हैं, यानी कहने का मतलब है इतना आगे होने के बाद भी देश में आज भी अश्वेतों के साथ क्या है, एक तरह से अन्याय चल रहा है। उनको जो अधिकार मिलने चाहिए थे, जो समानता का अधिकार है, वो अभी तक भी वहाँ एक तरह से क्या प्राप्त नहीं हुआ है। कहने को दिया हुआ है वहाँ संविधान में मूल अधिकार, लेकिन फिर भी वहाँ लोगों को समानता अभी तक प्राप्त नहीं हुई है अश्वेतों को। तो चलिए शुरू करते हैं। अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अक्सर अधिकारों की चर्चा करते हैं। तो भारत एक लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश के सदस्य होने के नाते हम देखो वोट देने का हमें अधिकार है, राजनीतिक पार्टियां बनाने का अधिकार है, चुनाव लड़ने का अधिकार है, जैसे अधिकारों की बात करते रहते हैं। इसके अलावा और सारे बहुत सारे अधिकार है, जैसे हम बात करें जैसे धर्म का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है, कुटुंब का अधिकार है, संगठन बनाने का अधिकार है, अभिव्यक्ति का है, सभा का अधिकार है, समता समानता का अधिकार है, राज्य का विरोध करने का भी क्या है अधिकार है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर भी हम क्या है नए नई मांगे करते रहते हैं, नए नए अधिकारों की मांगे करते रहते हैं। तो आमतौर पर जो स्वीकृत है नागरिक और राजनीतिक जो अधिकार हैं, उनके अलावा जैसे सूचना का अधिकार है, जिसमें छः से चौदह वर्ष तक के जो बालक और बालिकाएं हैं उनके लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करने के लिए राज्य को कहा गया है। स्वच्छ वायु का अधिकार है, सुरक्षित पेयजल का अधिकार है, निंद्रा का अधिकार है, तो इनका भी दावा जताया जा रहा है। जहां हम प्राय अपने राजनीतिक और सार्वजनिक जीवन से जुड़े अधिकारों का दावा करते हैं, वहीं हम सामाजिक और व्यक्तिगत संबंधों में भी अधिकार की भाषा का प्रयोग करते हैं। जैसे व्यक्तिगत संबंध, जैसे माता पिता हमें किसी बात के लिए टोकते हैं तो हम उनको क्या कहते हैं कि भाई आप अपनी राय मत दो, मुझे जो भी चूज करना है, जो जिसका भी चुनाव करना है उसका मुझे अधिकार है। जैसे हम अपना करियर चुनने में देश में बेरोक टोक घूमने के अधिकारों की बात करते हैं। और तो और न केवल वयस्क मनुष्य के लिए बल्कि बच्चों, गर्भस्थ भ्रूणों और पशुओं के लिए भी क्या है अधिकारों का दावा किया जाता रहा है। इस प्रकार विभिन्न लोग विभिन्न तरीकों से अधिकार की अवधारणा प्रस्तुत करते हैं। तो इस अध्याय में हम जो अधिकार है उसकी जो अवधारणा है उसके बारे में हम बात करेंगे कि इसका आशय क्या है सबसे पहली बात, दूसरी इनकी बुनियाद क्या है और किन उद्देश्यों की इससे क्या है पूर्ति होती है। तो सबसे पहले तो ये देख लेते हैं अधिकार क्या है। तो अधिकार मूल रूप से हकदारी अथवा ऐसा दावा है जिसका औचित्य सिद्ध हो। यह बताता है कि नागरिक, व्यक्ति और मनुष्य होने के नाते हम किसके हकदार हैं। यानी कहने का मतलब ये कहते हैं कि मनुष्य होने के नाते हम क्या है, कुछ अधिकार हमें, फिर तो मनुष्य और पशु में क्या कुछ अंतर नहीं रहेगा। तो ये कहते हैं कि मनुष्य होने के नाते हमें जिस चीज़ का हक मिला हुआ है वही क्या है, एक तरह से अधिकार है। यह ऐसी चीज़ है जिसको हम अपना प्राप्य समझते हैं, ऐसी चीज़ जिसे शेष समाज ऐसे वैध दावों के रूप में स्वीकार करें जिसका अनुमोदन क्या हो, अनिवार्य हो। कहने का मतलब है, देखो अधिकार अगर तीन स्टेप में बात करें तो व्यक्ति क्या करता है, मांग करता है, फिर समाज उसका क्या करता है, अनुमोदन करता है, और राज्य या जो देश है वो क्या करता है, उसको लागू करता है। देखो तीन चीज़ें व्यक्ति के द्वारा मांग की जा रही है, व्यक्ति मांग करेगा किसी भी अधिकार की, उसको समाज है वो स्वीकृति देगा, समाज स्वीकृति देने के बाद जो राज्य है, जो देश है, वो क्या करेगा, उसे लागू करेगा। यानी जिसका अनुमोदन हो चुका हो, फिर लागू होने का मतलब अनुमोदन हो चुका है। इसका यह मतलब नहीं कि हर वह चीज़ जिसे मैं ज़रूरी और वांछनीय समझूं वह अधिकार है। भाई मेरी तो इच्छाएं क्या क्या हैं वो मैं बता नहीं सकता, तो वो सारी चीज़ें अधिकार थोड़ी हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ये चाहूँ कि मैं बिना हेलमेट लगाए क्या है घूमता रहूँ पूरे शहर में, बिना सीट बेल्ट लगाए गाड़ी चलाऊँ, तो अब कहने को मैं ये कह सकता हूँ ये मेरे अधिकार है, लेकिन मैं उनको काम में नहीं ले सकता। जैसे मेरी इच्छा हो सकती है कि स्कूल के लिए निर्धारित पोशाक की बजाय अपनी पसंद के कपड़े पहनूं, लेकिन हम पहन कर नहीं जा सकते, क्योंकि ये चीज़ें क्या है, ये अनुशासन के दायरे में आ जाती है। जैसे स्कूल है, स्कूल में मान लो हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं, तो अभी सभी बच्चों के जो माता पिता है वो पैसे वाले तो है नहीं, भाई कुछ के गरीब हैं, कुछ के मिडिल क्लास हैं, कुछ के अमीर हैं। तो अगर एक लड़का अगर बार बार नई ड्रेसें पहन कर आ रहा है डेली, तो जो गरीब बच्चे हैं उनकी जो भावना है वो एक तरह से क्या है, अपने को हीन समझने लग जाते हैं। तो ये इसी भेद को मिटाने के लिए क्या है, सबके लिए एक ड्रेस लागू, ड्रेस कोड लागू किया जाता है। तो ये क्या है, अनुशासन है, ये अधिकार नहीं है। मैं देर रात तक घर से बाहर रहना चाहता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मुझे स्कूल के लिए अपनी इच्छा अनुसार जो चाहूँ वह पहनने अथवा जब चाहूँ घर लौटने का अधिकार है। यानी कहने का मतलब ये चीज़ें क्या है, हमें लागू नहीं हो। भाई घर वाले ये जानते हैं ज़्यादा बाहर रहेगा, रात को अगर दो बजे आ रहा है तो इसका मतलब कोई गलत काम कर रहा है, नहीं तो दो बजे तक बाहर रहने का क्या मतलब। तो वो चीज़ें क्या है, लागू नहीं है। वो कहने को अपन ये कह सकते हैं ये मेरा अधिकार है कि मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनूं, लेकिन वो क्या है, अनुशासन के दायरे में। मैं जो चाहता हूँ उसके लिए मैं स्वयं को हकदार समझता हूँ।
तथा जिनका बतौर अधिकार उल्लेख किया जा रहा है उनके बीच क्या होता है, फ़र्क होता है। भाई कुछ चीज़ें जो मैंने कही, भाई मैं हेलमेट नहीं लगाना चाहता, और बतौर अधिकार जो चीज़ें लागू की गई है वो उन दोनों में क्या होता है, फ़र्क होता है। तो अधिकार उन बातों का द्योतक है जिन्हें मैं और अन्य लोग सम्मान और गरिमा का जीवन बसर करने के लिए महत्वपूर्ण और आवश्यक समझते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल है कि आजीविका का अधिकार, यानी सबको आजीविका मिले, सबको नौकरी मिले, उससे नौकरी मिलेगी तो सम्मानजनक जो जीवन है वो आसानी से कोई भी व्यक्ति जी सकता है। तो सम्मानजनक जीवन जीने के लिए क्या है, आजीविका जरूरी है, तो वो क्या एक तरह से अधिकार है। लाभ कर रोजगार में नियोजित होना व्यक्ति को आर्थिक स्वतंत्रता देता है, इसलिए उसकी गरिमा के लिए प्रमुख है। भाई आर्थिक स्वतंत्रता, अगर इनकम होगी तो स्वतंत्र है, वो कैसे भी खर्च कर सकता है, फिर अगर पैसे ही नहीं होंगे तो खर्च कहाँ करेगा, यानी आर्थिक स्वतंत्रता। अपनी बुनियादी ज़रूरतों की पूर्ति हमें अपनी प्रतिभा और रुचियों की ओर प्रवृत्त कर होने की स्वतंत्रता प्रदान करती है। यहाँ हम स्वतंत्र अभिव्यक्ति के अधिकार का उदाहरण ले सकते हैं। यह अधिकार हमें जो सृजनात्मक जो क्रिएटिविटी है और मौलिक होने का जो मौका देती है, चाहे ये लेखन के क्षेत्र में हो, नृत्य, संगीत या किसी अन्य रचनात्मक क्रियाकलाप में हो। देखो यहाँ जो रुचियों की ओर प्रवृत्त करता है, कौन प्रवृत्त करता है, जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वो क्या है, इसकी तरह प्रवृत्त करती हैं। जैसे बुनियादी ज़रूरतों में अगर देखा जाए तो सबसे पहले तो है रोटी, कपड़ा और मकान। तो अब ये ज़रूरतें पूरी करने के लिए व्यक्ति अपनी प्रतिभा का उपयोग करता है। भाई कोई व्यक्ति में डॉक्टर बनने की योग्यता है, कोई में वैज्ञानिक बनने की योग्यता है, किसी में टीचर बनने की योग्यता है, तो कोई योग्यता ऐसी भी है जो मजदूरी बन सकता है। तो जैसी उसकी प्रतिभा होगी, जैसी उसकी रुचि होगी, उस अनुसार वो क्या है, अपनी बुनियादी ज़रूरतें पूरे करने के लिए क्या कोशिश करता है। तो वो एक तरह से क्या हो गई, स्वतंत्रता भी हो गई। यानी ये हमें अभिव्यक्ति का अधिकार देती है, अभिव्यक्त कर सकते हैं हम कोई भी चीज़ अपनी। लेकिन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता लोकतांत्रिक सरकार के लिए भी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि यह विश्वासों और मतों की स्वतंत्र अभिव्यक्ति की क्या देती है, अनुमति देती है। आजीविका का अधिकार या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे अधिकार समाज में रहने वाले तमाम लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। इसी वजह से उनकी प्रकृति विश्वजनीन कही जाती है। विश्वजनीन का मतलब ये पूरे विश्व में सबके लिए लागू है, कोई एक व्यक्ति नहीं जिसके लिए लागू हो। ये जैसे आजीविका का अधिकार है, सुरक्षा का अधिकार है, भोजन का अधिकार है, भाई सबको ये जो तीन चीज़ें हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, ये तो कम से कम जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वो कम से कम पूरी हो। इनकी जो प्रकृति, ये जो अधिकारों की प्रकृति वो क्या है, विश्वजनीन है, यानी सबके लिए है, विश्व में सबके लिए लागू होते हैं। कोई ये नहीं कि एक व्यक्ति विशेष या एक क्षेत्र विशेष के लिए ही लागू हो।
तो अधिकारों की दावेदारी का दूसरा आधार यह है कि वे हमारी बेहतरी के लिए आवश्यक हैं। यदि लोगों को उनकी दक्षता और प्रतिभा विकसित करने में क्या करते हैं, सहयोग देते हैं। भाई प्रतिभा, जैसे आजकल ये DID वगैरह, डांस इंडिया डांसर ये होते हैं, इंडियन आइडल वगैरह, ये क्या करते हैं, किसी की जो प्रतिभा है, जैसे कोई भी अच्छा गायक है उसको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है तो ये उसको क्या है, प्लेटफॉर्म देते हैं, यानी उसकी प्रतिभा को निखारने की क्या करते हैं, ये एक तरह से देश के सामने लाने की इनकी क्या रहती है, कोशिश रहती है। उसी प्रकार से क्या है, ये अधिकार होते हैं। जैसे अभिव्यक्ति का अधिकार है, कोई बड़ा अच्छा वक्ता है तो उसको अगर हम व्यक्ति नहीं होने देंगे उसके विचार, तो वो कैसे अच्छा वक्ता बन पाएगा। यानी अधिकार ऐसे होते हैं जो क्या है, लोगों को आगे ले जाने में क्या है, सहायक होते हैं। ये लोगों को जो उनकी दक्षता है उनका परिचय दूसरों से क्या है, करवाती हैं। जैसे शिक्षा का अधिकार है, वो हमारी तर्क शक्ति है वो विकसित करने में मदद करता है, हमें उपयोगी कौशल प्रदान करता है और जीवन में सूझबूझ के साथ चयन करने में सक्षम बनाता है। यानी जो है वो सब शिक्षा ही है, शिक्षा के माध्यम से पूरा संसार एक तरह से क्या है, चल रहा है। यानी गरीब व्यक्ति है वो एक सीधा रास्ता अगर बताएं तो शिक्षा है वो सबसे बेस्ट उपाय है। शिक्षा के माध्यम से क्या है, व्यक्ति अपना कल्याण कर सकता है। तो व्यक्ति के कल्याण के लिए इस हद तक शिक्षा को अनिवार्य समझा जाता है कि उसे सार्वभौम अधिकार माना गया है। ज़्यादातर देशों में शिक्षा का अधिकार है वो लागू किया हुआ है। बहरहाल अगर कोई कार्यकलाप हमारे स्वास्थ्य और कल्याण के लिए नुकसानदायक है तो उसे अधिकार नहीं माना जा सकता। जैसे उदाहरण के लिए डॉक्टरी शोध में ये प्रमाणित हो गया है कि ये जो नशीली दवाएं हैं जैसे वो क्या है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और ये अन्यों के साथ हमारे रिश्तों पर भी देखो दुष्प्रभाव डालती हैं। इसलिए हम ये दावा नहीं कर सकते हमें नशीले पदार्थों के सेवन करने या सुई लगाने या धूम्रपान का अधिकार होना चाहिए। जो नशीला पदार्थों का सेवन करते हैं, जैसे मूवी वगैरह में देखते हो सुई लगाने से वो क्या इंजेक्ट करते हैं जो ड्रग्स है अंदर, तो कहने को तो वो ये कह सकते हैं वो अधिकार है, भाई हम कुछ भी पिए कुछ भी खाएं वो हमारा अधिकार है, लेकिन ये क्या है, इससे नुकसान हो रहा है तो हम इसको अधिकार की संज्ञा नहीं दे सकते। क्योंकि धूम्रपान के द्वारा एक तो खुद को भी नुकसान होता है, साथ ही साथ क्या है, ये आसपास जो बैठा रहता है उसको भी नुकसान होता है। तो नशीले पदार्थ न केवल हमारे स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाते हैं बल्कि वे कभी-कभी हमारे आचरण के रंग ढंग को बदल देते हैं और हमें अन्य लोगों के लिए खतरा करार देते हैं। जैसे कोई बहुत ज़्यादा दारू पी लेता है तो बहक जाता है, उसको पता ही नहीं क्या कर देता है क्या नहीं। इसके अलावा भी और कोई अगर ओवरडोज ले लेता है किसी भी मान लो नशे की, तो वो अन्य लोगों के लिए क्या हो जाएगा, खतरा पैदा कर देगा। अब वो तो नशे में उसको थोड़ी पता है, नशे में मान लो गाड़ी चला रहा है, कोई बेचारा सीधा रास्ते से आ रहा है उसको ठोक देगा, तो यानी दूसरों के लिए वो क्या हो जाएगा, खतरा हो जाएगा। और अधिकारों की हमारी परिभाषा के अंतर्गत धूम्रपान अथवा प्रतिबंधित दवाओं के सेवन को अधिकार के रूप में मान्य नहीं किया जा सकता। अब बात करते हैं अधिकार कहाँ से आते हैं।
तो बात आती है अधिकार कहाँ से आते हैं। देखो, जब से सृष्टि चल रही है तब से अधिकार, एक तरह से ये कह सकते हैं तब से अधिकार है। लेकिन ये जो सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में जो राजनीतिक सिद्धांतकार तर्क देते हैं कि हमारे लिए अधिकार प्रकृति या ईश्वर प्रदत्त है, यानी कहने का मतलब ये है कि जो अधिकार हैं वो किसने दिए हैं, प्रकृति की देन है, ईश्वर ने हमें क्या है प्रदान किए हैं। वे जन्म से अधिकार हमें प्राप्त है। जैसे एक बहुत फेमस नारा है कि स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, बाल गंगाधर तिलक। तो कहने का मतलब जन्म से ही अधिकार मिला हुआ है स्वतंत्र। अब तो जन्म से किसने दिया, ये दिए हैं हुए हैं प्रकृति प्रदत्त और ईश्वर प्रदत्त है। परिणामतः कोई व्यक्ति या शासक उन्हें छीन नहीं सकता। उन्होंने मनुष्य के तीन प्राकृतिक अधिकार चिन्हित किए थे, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति। ये जो तीन अधिकार बताए हैं, बताए हुए हैं वैसे जॉन लॉक के। जॉन लॉक ने तीन अधिकार बताए थे व्यक्ति के कि इनको चाहे कोई राजा हो वो छीन नहीं सकता, क्योंकि जीवन है वो ईश्वर की देन है, स्वतंत्रता है वो हमें प्रकृति ने प्रदान करी है और संपत्ति व्यक्ति ने खुद ने अर्जित करी है, तो इनको कोई छीन नहीं सकता। अन्य तमाम जो अधिकार हैं इन बुनियादी अधिकारों में से ही निकले हैं। हम इन अधिकारों का दावा करें या ना करें, व्यक्ति होने के नाते ये हमें प्राप्त है। यह विचार कि हमें जन्म से कुछ खास अधिकार प्राप्त है काफ़ी शक्तिशाली अवधारणा है, क्योंकि इसका अर्थ यह है कि जो ईश्वर प्रदत्त है उन्हें कोई मानव शासक या राज्य हमसे छीन नहीं सकता। प्राकृतिक अधिकारों के विचार का इस्तेमाल है वो राज्यों अथवा सरकारों के द्वारा स्वेच्छाचारी शक्ति के प्रयोग का विरोध करने और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए किया जाता था। जैसे थॉमस हॉब्स की बात करें, वो ये कहता था कि जीवन के ऊपर अगर खतरा आ जाए, यानी जीवन जीने का अधिकार सबको है, जीवन के ऊपर खतरा आ जाए तब आप राजा के प्रति क्या है विद्रोह कर सकते हो। लॉक ने बताया जीवन का, स्वतंत्रता का, संपत्ति का। इन्होंने ये कहा कि भाई जीवन और ये स्वतंत्रता ये सब ईश्वर ने दिए हैं, तो जब ईश्वर ने दिए हैं तो कोई राजा उसे कैसे छीन सकता है। भाई हमें पैसे दिए हैं लाभू सिंह ने, तो उसको कोई दूसरा आदमी श्याम सिंह थोड़ी वसूल कर सकता है। तो वही चीज़ है, जिसने दिया है वही क्या है हमसे उन चीज़ों को वापस ले सकता है। तो हाल ही के वर्षों में प्राकृतिक अधिकार शब्द से ज़्यादा जो मानवाधिकार शब्द है उसका प्रयोग हो रहा है। मानवाधिकार, मानवाधिकारों की जो घोषणा की बात करें तो वो हुई थी 10 दिसंबर 1948 को। बहुत सी कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब हुई थी, वो हुई थी 10 दिसंबर 1948 को। तो ऐसा इसलिए क्योंकि उनके प्राकृतिक होने का विचार आज अस्वीकार्य लगता है। ऐसा मानना भी मुश्किल होता जा रहा है कि कुछ नियम आदर्श ऐसे हैं जिन्हें प्रकृति या ईश्वर ने रचा है। अधिकारों को ऐसी गारंटियों के रूप में देखने की प्रवृत्ति बढ़ी है जिन्हें मनुष्य ने एक अच्छा जीवन जीने के लिए स्वयं ही खोजा या पाया है। तो जो आधुनिक विचारक हैं, जो हाल ही के वर्षों में जो राजनीतिज्ञ हुए हैं या जो विचारक हुए हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये जो अधिकार की बात कर रहे हो आप, जीवन की है, स्वतंत्रता की है, समानता की है, ये मनुष्य ने अपने आप खोजे हैं कि अच्छा जीवन कैसे जिए, उस विचार से क्या ये धीरे धीरे अधिकार आए हैं और प्रकृति का इनमें क्या है, कोई लेना देना नहीं है। यानी कहने का मतलब है अधिकार है वो मानवकृत हैं, प्रकृति ने इन्हें नहीं बनाया है। मानव अधिकारों के पीछे मूल मान्यता ये है कि सभी लोग मनुष्य होने के मात्र से कुछ चीज़ें पाने के अधिकारी हैं। एक मानव के रूप में हर आदमी विशिष्ट और समान महत्व का है। इसका अर्थ यह है कि एक आंतरिक दृष्टि से देखो सभी मनुष्य क्या है, समान है और कोई भी व्यक्ति दूसरे का नौकर होने के लिए पैदा नहीं हुआ है। भाई प्रकृति ने सबको समान पैदा किया है। भाई एक रंग रूप एक अलग चीज़ है, बाकी सबके दो आंखें हैं, एक नाक है, दो कान है। जितने भी मनुष्य हैं सब में यही है और सब समान है। सभी मनुष्य एक आंतरिक मूल्य से संपन्न होते हैं, उन्हें स्वतंत्र रहने, अपनी पूरी संभावना को साकार करने का समान अवसर मिलना चाहिए। इस विचार का इस्तेमाल नस्ल, जाति, धर्म, लिंग या आधारित मौजूदा जो असमानताओं को चुनौती देने के लिए किया जाता रहा है। यानी कहने का मतलब है कि सब समान है, सब जैसे अगर शारीरिक रूप से अगर समान है तो ये जो मनुष्यकृत जो चीज़ें हैं, जाति है, धर्म है, लिंग है, नस्ल है, इनके आधार पर क्या है, भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। जैसे महिला लिंग के आधार पर भेदभाव की बात करें तो एक ही ऑफिस में अगर कर्मचारी काम करते कर रहे हैं तो एक जो पुरुष कर्मचारी उसको वेतन ज़्यादा दिया जाता है, बशर्ते कोई महिला कर्मचारी उसको वेतन कम दिया जाता है। यानी इनके आधार पर जो भेदभाव हो रहा है, असमानता हो रही है, तो उनको चुनौती देने के लिए इस चीज़ का इस्तेमाल किया जा रहा है कि सब समान है, सबको समान अवसर मिलने चाहिए। अधिकारों की इसी समझदारी पर संयुक्त राष्ट्र संघ के मानव अधिकारों का सार्वभौम घोषणा पत्र बना है। यह उन दावों को मान्यता देने का प्रयास करता है जिन्हें विश्व समुदाय सामूहिक रूप से गरिमा और आत्मसम्मान से परिपूर्ण जिंदगी जीने के लिए क्या है, आवश्यक मानता है। तो अगर इन मानव अधिकारों की बात करें जो सार्वभौमिक घोषणा हुई थी 10 दिसंबर 1948 को, तो उसमें भी ये सामान्यतः यही नियम है जैसे दासता से मुक्ति है, दास व्यापार की निषेधि है, जीवन स्वतंत्रता सुरक्षा का अधिकार है, मनमानी गिरफ्तारी है, इनसे रोक है, राष्ट्रीयता का अधिकार है, जीविका का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है। यानी जो ज़्यादातर भारतीय संविधान में भी जो अधिकार है ना, एक तरह से वो और जो मानव अधिकार जो हैं uno के द्वारा जारी किए गए, ज़्यादातर क्या है, सब सेम सेम। तो पूरी दुनिया के उत्पीड़ित जन सार्वभौम मानवाधिकार की अवधारणा का इस्तेमाल उन कानूनों को चुनौती देने के लिए कर रहे हैं जो उन्हें पृथक करने और समान अवसरों तथा अधिकारों से वंचित करते हैं। जैसे एक चाइना की बात करें भाई, तो चाइना में क्या है, कुछ एक विशेष वर्ग जो मुसलमान जाति का, उनके ऊपर खूब अत्याचार किए जा रहे हैं, तो उनको वो क्या है, कानूनी चुनौती दे रहे हैं। वे मानवता की अवधारणा की पुनर्व्याख्या के लिए संघर्ष कर रहे हैं ताकि वे खुद को इसमें शामिल कर सकें, यानी समाज की मुख्य धारा में सारे आ जाएं। जैसे पाकिस्तान में, पाकिस्तान में जो हिंदू अल्पसंख्यक हैं उनके ऊपर क्या अत्याचार किए जाते हैं। अभी हाल फिलहाल में खूब बोला उनके मंदिर भी तोड़ दिए गए थे, जबरन उनका धर्म परिवर्तन करवाया जाता है। ये क्या है, एक तरह से मानवाधिकार की जो अवधारणा है उसका उल्लंघन किया जा रहा है। भाई सबको अपना अपना धर्म मानने का अधिकार है, सब अपनी अपनी इच्छा से जो भी धर्म का चयन कर सकते हैं, अपनी इच्छा से रह सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं ऐसी जिनका क्या उन्मूलन आवश्यक है। कुछ संघर्ष सफल भी हुए हैं, जैसे दास प्रथा का क्या है उन्मूलन हुआ, लेकिन कुछ अन्य संघर्षों में अभी तक सीमित सफलता ही मिल पाई है। लेकिन आज भी अनेक ऐसे समुदाय हैं जो मानवता को इस प्रकार परिभाषित करने के संघर्ष में लगे हैं जो उनको भी शामिल करें। विविध समाजों में ज्यों-ज्यों नए खतरे और चुनौतियां उभरती आई है, त्यों-त्यों उन मानवाधिकारों की सूची लगातार बढ़ती गई है जिनका लोगों ने दावा किया है। तो नए नए खतरे आते हैं, नई नई चुनौतियां आती हैं, तो सूचियां भी क्या है नई नई बढ़ती रहती हैं। मसलन हम आज प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा की ज़रूरत के प्रति काफ़ी सचेत हैं। बार बार विभिन्न देशों के बीच क्या सम्मेलन होते रहते हैं, प्रत्येक देशों के बीच ये किया जाता है कि भाई हाँ कार्बन उत्सर्जन में कटौती की जाए ताकि एक अच्छा पर्यावरण क्या है सबको मिल सके। स्वच्छ हवा है, शुद्ध जल है, टिकाऊ विकास जैसे अधिकारों की मांगें पैदा की है। युद्ध या प्राकृतिक संकट के दौरान अनेक लोग, खासकर महिलाएं, बच्चे या बीमार, जिन बदलावों को झेलते हैं उनके बारे में नई जागरूकता ने आजीविका के अधिकार हैं, बच्चों के अधिकार हैं और ऐसे अन्य अधिकारों की मांग भी पैदा की है। तो एक बार जैसे बाबा रामदेव जी को दिल्ली से ही रात को सोते समय उठा लिया था, तब एक नया अधिकार और आया, नींद लेने का अधिकार। तो जैसे जैसे परिस्थितियां पैदा होती हैं वैसे वैसे क्या नए नए अधिकार जन्म लेते रहते हैं। ऐसे दावे मानव गरिमा के अतिक्रमण के प्रति नैतिक आक्रोश का भाव व्यक्त करते हैं और वे समस्त मानव समुदाय हेतु अधिकारों के प्रयोग और विस्तार के लिए लोगों से एकजुट होने का क्या है आह्वान करते हैं।
जैसे यहाँ एक नया अधिकार, सूचना का अधिकार, जैसे मेरे पिताजी ने बोला टेलीफोन के लिए आवेदन किया था तो अब दो महीने हो गए लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ, तो क्या करें बोला, तो भाई आरटीआई डालो उसके लिए। तो हमने जो आवेदन किया दो महीने हो गए, उसकी क्या प्रोसेस चल रही है, तब वो क्या है, ये जो अधिकार हैं सूचना का, आरटीए, आरटीआई, ये सारे बड़े इम्पोर्टेंट है। Right to education, right to information, तो ऐसे जो अधिकार दिए हैं वह ये भी समय की मांग थी, आरटीआई थी, आरटीई थी। तो जैसे जैसे समय की मांग बढ़ती गई वैसे वैसे नए नए अधिकार क्या है सामने आते रहे। भाई आराम करने का भी अधिकार है, uno तो ये कहता है कि आराम करने का भी अधिकार है और खाली समय है उसको कैसे बिताया जाए वो भी खुद कोई अधिकार है। हमें इन दावों के विस्तार तथा प्रभाव को कम करना नहीं नहीं आंकना चाहिए, उन्हें अक्सर व्यापक समर्थन हासिल होता है। आपने शायद पॉप स्टार बॉब गेल्डॉफ की ओर से अफ्रीका में गरीबी खत्म करने के लिए पश्चिमी मुल्कों की सरकारों से की गई हाल ही की अपील के बारे में सुना होगा और टीवी में भी देखा होगा कि उसे आम जनता का कितना प्रबल समर्थन हासिल हुआ था। तो अगर पॉप स्टार बॉब गेल्डॉफ की बात करें तो इन्होंने एक तो जो अफ्रीका में गरीबी ख़त्म करने के लिए, एक तो इन्होंने जब अफ्रीका में अकाल पड़ा था तब इन्होंने लाइव कंसर्न किए थे, स्टेज शो खूब किए थे, उस अकाल से मुक्ति के लिए लोगों को मुक्ति मिले। इसके अलावा जो गरीबी ख़त्म करने के लिए पश्चिमी मुल्कों की सरकारों की बात करें तो जो लोन दिया हुआ है विकसित देशों ने, तो उन्होंने ये कहा कि भाई इससे आप माफ़ कर सकते हो क्योंकि आप में क्षमता है वो। तो इसके बारे में इन्होंने क्या खूब अभी हाल फिलहाल में खूब चर्चाओं में रहे हैं। तो बाकी जो कानूनी अधिकार और जो राज्य सत्ता है उसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करें और चैनल के ऊपर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।